स्टूडेंट वेलकम. आज हम अध्ययन करेंगे क्लास इलेवेंथ सब्जेक्ट इंग्लिश और सब्जेक्ट इंग्लिश के अंतर्गत हम सप्लीमेंट्री रीडर स्नैपशॉट के लेसन वन का अध्ययन करेंगे। Lesson one the summer of the beautiful white horse अर्थात सुंदर सफ़ेद घोड़े वाला गर्मी का मौसम। यह कहानी दो गरीब आर्मेनियन लड़कों की है जो गरोगलेनियन जनजाति से ताल्लुक़ रखते हैं, जिसकी विशिष्टता है भरोसा और ईमानदारी। इस कहानी के लेखक हैं विलियम सैरोयन। इस कहानी में दो आर्मेनियन लड़के हैं, आराम और मुराद। यह कहानी आराम को सूत्रधार बनाकर उसके शब्दों में लिखी गई है। आराम कहता है, एक दिन पहले अच्छे पुराने दिनों में जब मैं नौ साल का था और दुनिया कल्पना से भरी भव्य थी और जीवन अभी भी रमणीय और रहस्यमय सपना था। मेरे चचेरे भाई मुराद, जिसे हर कोई पागल समझता था, वह सुबह चार बजे मेरे घर पर आया और कमरे की खिड़की खटखटाकर मुझे जगाया और कहने लगा, आराम आराम। मैंने बिस्तर से छलांग लगाई और खिड़की से बाहर देखा। मैं जो देख रहा था उस पर विश्वास नहीं कर सकता था। अभी सुबह नहीं हुई थी, लेकिन गर्मी के दिन थे और उजाला होने में कुछ ही वक्त था। मेरे लिए यह जानने के लिए पर्याप्त उजाला था कि मैं सपना नहीं देख रहा था। मेरा चचेरा भाई मुराद एक सुंदर सफ़ेद घोड़े पर बैठा था। आराम कहता है कि मैंने अपना सिर खिड़की से बाहर किया और अपनी आँखें मली। तब मुराद ने कहा, हाँ, यह एक घोड़ा है, तुम सपना नहीं देख रहे हो। अगर तुम इसकी सवारी करना चाहते हो तो जल्दी आओ। अब आराम मन ही मन में सोचने लगा, मैं जानता था मेरे चचेरे भाई मुराद को उन दूसरे लोगों की तुलना में जीवन जीने में अधिक आनंद आता था जो इस दुनिया में गलती से आए हैं, मगर यह जो हो रहा था वह मेरे विश्वास से परे था।
आराम पुनः मन ही मन में सोचता है, पहले तो मेरी शुरुआती यादें घोड़ों की यादें हैं और मेरी पहली इच्छा सवारी करने की लालसा थी। यह अद्भुत हिस्सा था। दूसरा यह कि हम गरीब थे। आराम अपने मन ही मन में कहता है कि इसी कारण से जो मैं देख रहा था उस पर विश्वास करने से अपने आप को रोक रहा था। हम गरीब थे, हमारे पास धन नहीं था, हमारी पूरी जनजाति गरीबी से त्रस्त थी। गरोगलेनियन जनजाति की हर शाखा दुनिया में सबसे आश्चर्यजनक और अनोखी गरीबी में जी रही थी। कोई भी नहीं समझ सका कि हमारे पेट में भोजन होने के लिए पर्याप्त पैसा कहाँ से मिलेगा, यहाँ तक कि परिवार के बुजुर्ग तक नहीं सोच सके। आराम मन ही मन में गर्वपूर्ण तरीके से विचार करता है कि हम अपनी ईमानदारी के लिए प्रसिद्ध थे, जो सबसे महत्वपूर्ण था। हम अपनी ईमानदारी के लिए लगभग 11 शताब्दियों तक प्रसिद्ध थे। तब भी जैसा कि हम सोचते थे कि हम दुनिया के सबसे धनी परिवार के सदस्य थे। हम पहले अभिमानी थे, फिर ईमानदार, उसके बाद हम सही और गलत में विश्वास कराते थे। हम में से कोई भी दुनिया में किसी का फायदा नहीं उठाएगा, चोरी का तो प्रश्न ही नहीं उठता है। इसके फलस्वरूप भले ही मैं घोड़े को देख सकता था, वह शानदार था, भले ही मैं उसे सूंघ सकता था, इतना प्यारा, भले ही मैं उसे सांस लेते हुए सुन सकता था, बहुत रोमांचक। मैं विश्वास नहीं कर सकता था कि घोड़े का मेरे चचेरे भाई मुराद से या मुझसे या मेरे परिवार के किसी सदस्य से सोने या जागने से कोई लेना देना था। क्योंकि मुझे पता था कि मेरे चचेरे भाई मुराद ने घोड़ा खरीदा नहीं होगा, और अगर उसने खरीदा नहीं है तो उसने चुरा लिया होगा, और मैंने यह मानने से भी इनकार कर दिया कि उसने घोड़ा चुराया है। गरोगलेनियन परिवार का कोई भी सदस्य चोर नहीं हो सकता। मैंने पहले अपने चचेरे भाई को देखा, फिर घोड़े को। उनमें से प्रत्येक में एक पवित्र शांति और विनोद था, जो एक ओर मुझे प्रसन्न कर रहा था और दूसरी ओर भयभीत करता था।
आराम ने पूछा, मुराद, तुमने यह घोड़ा कहाँ से चुराया? मुराद ने कहा, अगर तुम सवारी करना चाहते हो तो खिड़की से बाहर आओ। आराम ने मन ही मन में सोचा, मतलब इसने घोड़ा चुराया है, इसमें कोई संदेह नहीं था। वह मुझे सवारी करने के लिए बुलाने आया है। अब मैं क्या करूँ? सवारी करूँ या ना करूँ, यह मेरा चुनाव था। आराम ने फिर से मन ही मन में सोचा, खैर, मुझे ऐसा लग रहा था कि एक घोड़े को सवारी करने के लिए चुराना और कुछ और चोरी करना एक समान नहीं है, जैसे कि पैसा। मेरी जानकारी में शायद यह चोरी थी ही नहीं। यदि आप घोड़ों के लिए उतने ही उत्साही हैं जितना कि मेरा चचेरा भाई मुराद और मैं थे, तो यह चोरी नहीं थी। जब तक हम घोड़े को बेचने की पेशकश नहीं करते, तब तक यह चोरी नहीं होगी। और मुझे पता है हम यह कभी नहीं करेंगे। मैंने मुराद से कहा, मुझे कपड़े पहनने दो। मुराद ने कहा, ठीक है, मगर जल्दी करो। मैंने कपड़े पहन लिए। मैं खिड़की से नीचे अहाते में कूद गया और अपने चचेरे भाई मुराद के पीछे घोड़े पर बैठ गया। उस साल हम शहर के छोर पर रहते थे, बालनट एवेन्यू पर। हमारे घर के पीछे गाँव था। अंगूर के बाग, बाग बगीचे, सिंचाई की नालियाँ और गाँव की सड़कें थीं। तीन मिनट से भी कम समय में हम ऑलिव एवेन्यू पर थे और फिर घोड़ा मध्यम गति से चलने लगा। सांस लेने के लिए हवा ताज़ी और प्यारी थी। दौड़ते हुए घोड़े का एहसास अद्भुत था। मेरा चचेरा भाई मुराद, जो हमारे परिवार के सबसे सनकी सदस्यों में से एक माना जाता था, गाना गाने लगा और मेरा मतलब है वह गरजने लगा। हर परिवार में कहीं ना कहीं एक पागल सनकी होता है और मेरे चचेरे भाई मुराद को हमारी जनजाति में इसी तरह का स्वाभाविक वंशज माना जाता था। उसके पहले हमारे चाचा खुसरो थे, एक विशाल काले बालों वाले और सेन जोकिन घाटी में सबसे बड़ी मूँछों वाले आदमी। एक आदमी गुस्से में इतना उग्र, उतना चिड़चिड़ा, इतना अधीर कि वह किसी को भी गर्जना करके बात करने से रोक दिया करते। यह कोई बुराई नहीं है, इस पर ध्यान न दें। बस यही था, चाहे कोई भी बात हो रही हो, कोई बात नहीं।
एक बार उनका अपना बेटा अरक आठ ब्लॉक्स दौड़ता हुआ नाई की दुकान पर पहुँचा, जहाँ उसके पिता अपनी मूंछों की छटनी करवा रहे थे, ताकि वह बेटा अरक अपने पिता को बता सके कि उनके घर में आग लग गई है। यह आदमी खुसरो कुर्सी पर बैठा और गरजा, यह कोई नुकसान नहीं है, इस पर ध्यान ना दें। नाई ने कहा, मगर यह लड़का कह रहा है कि आपके घर में आग लगी है। खुसरो दहाड़ा, बस करो, मैं कहता हूँ इसमें कोई नुकसान नहीं है। मेरे चचेरे भाई मुराद को इस आदमी का स्वाभाविक वंशज माना जाता था। हालाँकि मुराद के पिता जोरब थे, जो व्यवहारिक थे और कुछ नहीं। हमारी जनजाति में कुछ ऐसा ही था। एक आदमी अपने बेटे की देह का पिता हो सकता था, लेकिन इसका यह मतलब नहीं था कि वह उसकी आत्मा का भी पिता हो। हमारी जनजाति में विभिन्न प्रकार की आत्माओं का वितरण शुरू से ही मनमौजी और आवारा किस्म का था। हमने सवारी की और मेरे चचेरे भाई मुराद ने गाना गाया। सबको पता था कि हम अभी भी उसी पुराने गाँव में हैं, जिससे कम से कम हमारे कुछ पड़ोसियों के अनुसार हम संबंधित थे। हमने घोड़े को तब तक दौड़ने दिया जब तक वह दौड़ना चाहता था। आखिरकार मेरे चचेरे भाई मुराद ने कहा, उतर जाओ, मैं अकेले सवारी करना चाहता हूँ। तब मैंने पूछा, क्या तुम मुझे अकेले सवारी करने दोगे? तब मुराद ने कहा, यह तो घोड़े पर निर्भर करता है। तब मैंने कहा, घोड़ा मुझे अवश्य अकेले सवारी करने देगा। तब मुराद ने कहा, हम देखेंगे, मत भूलो कि मुझे घोड़ों की समझ है। तब मैंने कहा, तुम्हें घोड़ों की समझ है तो मुझे भी है। तुम्हारी सुरक्षा की खातिर उसने कहा, हम उम्मीद करते हैं नीचे उतरो। तब आराम ने कहा, ठीक है, मैं नीचे उतरता हूँ, लेकिन तुम मुझे अकेले सवारी करने देने की कोशिश करने देना। तब आराम नीचे उतर गया और उसके चचेरे भाई मुराद ने अपनी एड़ी को घोड़े पर मारा और चिल्लाया, बजीर भागो। घोड़ा अपने पीछे के पैरों पर खड़ा हुआ, हिनहिनाया और तेज विस्फोटक गति से भागा, जो कि सबसे प्यारी चीज़ थी जिसे मैंने कभी देखा था। मेरे चचेरे भाई मुराद ने सूखी घास के एक खेत में एक सिंचाई की नाली तक घोड़े को दौड़ाया। घोड़े पर नाली को पार किया और पाँच मिनट बाद बहुत गीला होकर लौटा। सूरज ऊपर आ रहा था। आराम ने कहा, अब सवारी करने की बारी मेरी है। मेरा चचेरा भाई मुराद घोड़े से उतर गया और उसने मुझसे कहा, करो सवारी। और मैं छलांग लगाकर घोड़े की पीठ पर चढ़ गया और एक पल के लिए वह संभवतः सबसे अधिक भय था, घोड़ा आगे नहीं बढ़ा। मेरे चचेरे भाई मुराद ने कहा, उसकी मांसपेशियों में लात मारो, तुम किसका इंतज़ार कर रहे हो? हमें दुनिया में सबके उठने के पहले इसे वापस ले जाना होगा। मैंने घोड़े की मांसपेशियों पर लात मारी, वह फिर अपने पिछले पैरों पर खड़ा हुआ और हिनहिनाया। फिर उसने दौड़ना शुरू किया। मुझे नहीं पता था मैं क्या करूँ। खेतों से सिंचाई की नाली तक दौड़ने के बजाय घोड़ा सड़क से होते हुए डिकरन हलाबियान के अंगूर के बाग की ओर दौड़ा और वहाँ बेलों पर छलांग लगाने लगा। मेरे गिरने से पहले घोड़े ने सात लताओं पर छलांग लगा दी, फिर उसने दौड़ना जारी रखा। मेरा चचेरा भाई मुराद सड़क पर दौड़ता हुआ आया। मुराद ने चिल्लाया, मुझे तुम्हारी चिंता नहीं है, हमें उस घोड़े को लाना होगा। तुम इस तरफ़ जाओ और मैं इस तरफ़ जाता हूँ। अगर वह तुम्हें मिले, नम्र रहना, मैं पास में रहूँगा। मैं सड़क पर जाने लगा और मेरा चचेरा भाई मुराद खेतों की तरफ़ सिंचाई वाली नाली की तरफ़ गया। घोड़े को खोजने और वापस लाने में उसे आधा घंटा लगा। ठीक है, उसने कहा, ऊपर आओ, पूरी दुनिया अब जाग रही है। तब आराम ने कहा, हम क्या करेंगे? हम या तो उसे वापस ले चलेंगे या कल सुबह तक छिपा देंगे। मुराद चिंतित नहीं लग रहा था और मुझे पता था कि वह उसे छिपाएगा और वापस लेकर नहीं चलेगा, कुछ समय के लिए भी नहीं, किसी भी कीमत पर नहीं। हम इसे कहाँ छिपाएँगे, मैंने कहा। मुराद ने कहा, मुझे एक जगह पता है। तब मैंने उससे पूछा, तुमने कितने समय पहले इस घोड़े को चुराया था? अचानक यह बात मुझ पर प्रकट हुई कि वह कुछ दिनों से सुबह सवारी कर रहा था और आज सुबह मेरे लिए इसलिए लाया था क्योंकि वह जानता था कि मुझे सवारी करने की कितनी लालसा है। घोड़े को चुराने के बारे में किसने कहा? और मैंने कहा कि तुमने कितने समय पहले रोज़ सुबह सवारी शुरू की? आज सुबह से पहले तक नहीं, उसने कहा। क्या तुम सच बोल रहे हो? निश्चित रूप से नहीं, उसने कहा, लेकिन अगर हम पकड़े गए तो तुम यही कहोगे। मैं नहीं चाहता कि हम दोनों झूठे बने। तुम यही जानते हो कि तुमने सवारी आज सुबह शुरू की है। ठीक है, मैंने कहा।
वह घोड़े को चुपचाप खलिहान की ओर लेकर चल पड़ा, जो अब एक निर्जन अंगूर का बाग था, जो एक समय में फतबजियन नाम के किसान का गौरव था। खलिहान में कुछ जौ और सूखी एल्फेल्रू एक प्रकार का पौधा लगा था जो चारे के काम आता था। हम घर की ओर चलने लगे। यह आसान नहीं था, उसने कहा, घोड़े से इतना अच्छा बर्ताव करवाना। पहले तो यह स्वच्छंद होकर भागना चाहता था, लेकिन जैसा मैंने तुम्हें बताया कि मुझे घोड़ों की अच्छी समझ है, मैं इससे वह सब करवा सकता हूँ जो मैं करवाना चाहता हूँ। घोड़े मुझे समझते हैं। तब आराम ने पूछा, तुम यह कैसे करते हो? मुराद ने जवाब दिया, मेरा घोड़ों के साथ एक तालमेल है। लेकिन किस तरह का तालमेल है? तब मुराद ने कहा कि एक सरल और ईमानदार वाला तालमेल। खैर, मैंने कहा, काश मैं जानता होता घोड़ों के साथ इस तरह के तालमेल तक कैसे पहुँचा जाता है। तुम अभी भी छोटे लड़के हो, उसने कहा। जब तुम तेरह साल के हो जाओगे तब जान जाओगे कि कैसे करना है। मैं घर गया और पेट भर नाश्ता किया। उस दोपहर मेरे चाचा खुसरोव कॉफ़ी और सिगरेट के लिए हमारे घर आए। वह पार्लर में बैठकर कॉफ़ी पी रहे थे और धूम्रपान कर रहे थे और पुराने दिनों के गाँव को याद कर रहे थे। फिर एक और आगंतुक पहुँचे, जॉन बायरो नाम के एक किसान, एक असीरियन जो अकेलेपन की वजह से आर्मेनियाई बोलना सीख गए थे। मेरी माँ उस अकेले आगंतुक के लिए कॉफ़ी और तंबाकू ले आई और उन्होंने सिगरेट बनाई, कॉफ़ी पी और धूम्रपान किया। फिर आखिरकार उदास होकर उन्होंने कहा, मेरा सफ़ेद घोड़ा जो पिछले महीने चोरी हो गया था, अभी तक गुम गुमा हुआ है। मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा। मेरे चाचा खुसरो बहुत चिढ़ गए और चिल्लाए, यह कोई नुकसान नहीं है। घोड़े का नुकसान क्या है? क्या तुम सब मातृभूमि को नहीं खो चुके हो? यह क्या है, एक घोड़े के लिए रोना? जॉन बायरो ने कहा, आपके लिए, शहर के निवासी के लिए यह सब ठीक हो सकता है, मगर मेरी घोड़ा गाड़ी का क्या? बिना घोड़े के एक घोड़ा गाड़ी क्या है? मेरे चाचा खुसरो फिर गरजे, इस पर ध्यान मत दो। जॉन बायरो ने कहा, मैंने यहाँ आने के लिए दस मील की पैदल यात्रा की है।
आराम के चाचा फिर चिल्लाए, तुम्हारे पास पैर हैं। जॉन बायरो नाम के किसान ने कहा, मेरे बाएँ पैर में दर्द है। मेरे चाचा फिर गरजे, इस पर ध्यान मत दो। उस किसान ने कहा कि वह घोड़ा उसे साठ डॉलर में मिला था। मेरे चाचा ने कहा, मैं पैसे पर थूकता हूँ। वह उठकर घर से बाहर निकल गया, घर का दरवाज़ा ज़ोर से बंद करते हुए। मेरी माँ ने समझाया कि उसका दिल कोमल है। उन्होंने कहा कि बस इतना कि वह घर से बाहर रहने पर थोड़ा खिन्न है और इतने बड़े आदमी हैं। किसान चला गया और मैं अपने चचेरे भाई मुराद के घर की ओर भागा। मुराद एक आड़ू के पेड़ के नीचे बैठा था और एक युवा रॉबिन के आहत पंख को ठीक करने की कोशिश कर रहा था, क्योंकि वह उड़ नहीं सकता था। वह पक्षी से बात कर रहा था। मुराद ने पूछा, क्या है? तब आराम ने बताया, वह किसान जॉन बायरो, वह हमारे घर आया था, उसे अपना घोड़ा चाहिए। तुम्हारे पास वह एक महीने से है। मैं तुमसे वादा करता चाहता हूँ कि तुम तब तक उसे वापस नहीं करोगे जब तक मैं सवारी करना नहीं सीख जाता। मेरे चचेरे भाई मुराद ने कहा, तुम्हें सवारी सीखने में एक साल लगेगा। तब आराम ने कहा, हम घोड़े को एक साल रख सकते हैं। मेरा चचेरा भाई मुराद उछलकर खड़ा हो गया। क्या? वह दहाड़ा, क्या तुम गरोगलेनियन परिवार के सदस्य को चोरी करने के लिए आमंत्रित कर रहे हो? घोड़े को अपने मालिक के पास जाना ही चाहिए। तब आराम ने पूछा, कब? मुराद ने कहा, हद से हद छह माह में। उसने पक्षी को हवा में उछाल दिया। पक्षी ने बहुत कोशिश की, दो बार करीब करीब गिर गया, लेकिन अंत में ऊँची और सीधी उड़ान भरकर उड़ गया। दो सप्ताह तक हर सुबह मैं और मेरा चचेरा भाई मुराद घोड़े को सुनसान अंगूर के बाग के खलिहान के बाहर ले गए, जहाँ हमने उसे छिपा रखा था और सवारी करते थे। और हर सुबह जब अकेले सवारी करने की बारी मेरी होती, घोड़ा अंगूर की लताओं पर और छोटे पेड़ों पर छलांग लगाकर और मुझे गिराकर भाग जाता था। फिर भी मुझे उम्मीद थी कि मैं भी उस तरह सवारी करना सीख जाऊँगा जिस तरह मेरा चचेरा भाई मुराद करता है।
फतबजियन के सुनसान अंगूर के बाग की ओर जाते हुए एक सुबह हम किसान जॉन बायरो से टकरा गए जो शहर जाने को था। तब मुराद ने कहा, मुझे बात करने दो, मुझे किसानों की अच्छी समझ है। सुप्रभात जॉन बायरो, मेरे चचेरे भाई मुराद ने कहा। किसान ने उत्सुकता से घोड़े का अध्ययन किया। सुप्रभात मेरे दोस्त के बेटे, उन्होंने कहा, तुम्हारे घोड़े का क्या नाम है? My heart, मेरे चचेरे भाई मुराद ने आर्मेनियाई में कहा। जॉन बायरो ने कहा, सुंदर नाम, एक सुंदर घोड़े के लिए। मैं कसम खा सकता हूँ कि यह वही घोड़ा है जो मुझे कई सप्ताह पहले चुराया गया था। क्या मैं उसके मुँह में देख सकता हूँ? मुराद ने कहा, बेशक। किसान ने घोड़े के मुँह में देखा। जैसे को तैसा उन्होंने कहा, मैं कसम से कह सकता हूँ कि यह मेरा घोड़ा है यदि मैं तुम्हारे माता पिता को नहीं जानता। तुम्हारे परिवार की प्रसिद्धि मुझे अच्छी तरह से पता है, फिर भी यह घोड़ा मेरे घोड़े का जुड़वा है। वह संदिग्ध व्यक्ति अपने दिल के बजाय उसकी आँखों पर विश्वास करेगा। शुभ दिन मेरे युवा मित्रों। मेरे चचेरे भाई मुराद ने कहा, शुभ दिन जॉन बायरो। अगली सुबह हम घोड़े को जॉन बायरो के अंगूर के बाग में ले गए और झाड़ी में रख दिया। कुत्तों ने बिना आवाज़ किए हमारा पीछा किया। कुत्ते, मैं अपने चचेरे भाई मुराद से फुसफुसाकर बोला, मुझे लगा कि वो भौंकेंगे। वह भौंकेंगे पर किसी और पर। उसने कहा कि मुझे कुत्तों की समझ है। मेरे चचेरे भाई मुराद ने घोड़े पर अपनी बाहें डाल दी, अपनी नाक घोड़े की नाक पर लगाई और उसे थपथपाया और चला गया। उस दोपहर जॉन बायरो हमारे घर अपनी घोड़ा गाड़ी से आया और मेरी माँ को वह घोड़ा दिखाया जो चोरी हो गया था और वापस कर दिया गया था। मुझे नहीं पता कि क्या सोचूं, उन्होंने कहा। घोड़ा पहले से ज़्यादा शक्तिशाली है, बेहतर स्वभाव वाला भी है। मैं ईश्वर का धन्यवाद करता हूँ। मेरे चाचा खुसरो जो पार्लर में थे, वह चिल्लाए, चुप यार चुप, तुम्हारा घोड़ा वापस कर दिया गया है, इस पर ध्यान मत दो। इस तरह यह कहानी समाप्त होती है। इस कहानी का नाम है the summer of the beautiful white horse, अर्थात सुंदर सफ़ेद घोड़े वाली ग्रीष्म ऋतु। इस कहानी में गरोगलेनियन जनजाति के दोनों बालक आराम और मुराद दोनों सच्चे और ईमानदार थे। दोनों ने अंत में सुंदर सफ़ेद घोड़ा उसके मालिक जॉन बायरो को वापस कर दिया था। इस तरह यह कहानी सकारात्मक रूप से सच्चाई और ईमानदारी का संदेश देते हुए समाप्त होती है।
आप सभी को अध्ययन के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएँ। अभी आपके स्क्रीन पर बटन के रूप में दो वीडियो दिखाई दे रहे हैं। आप इनमें से किसी एक को चुनकर उस पर क्लिक करें और अपना आगे का अध्ययन निरंतर जारी रखें।